हलो दोस्तो वेल्कम बैक टो मैं चैनल पंजाब ने एसनल बैंग में दोस्तो बड़ी जबर्दस वेकेंस आउट रही है मात्र बारी पास के लिए पत्की सरकारी नोगरी दोस्तो आप भारत के किसी भी राजे से विलोंग करते हों मेल हों फिमेल हों आप सब लोग इसको अप सबसे बढ़ी बात है दोस्तो सारे फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं समय कोई भी टेकनिकल फिल्ड नहीं माही गई है मात्र बारी पास में आग गया तो आजगी वीडियो में बात करेंगे कौन सी पोस्त निकलिया कैसे अपलाई करना है क्या प्रोस सरेगा सारी बात अपनी वीडियो में को अरफ करेंगे तो बने चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर देना बिसिकली दोस्तो वेकेंस आउट हुई है पंजाब नेसल बैंक के अंतरगात आपको मैं बताना चाहूंगा दोस्तो क्लास 4 की वेकेंस आउट हुई है इसमें दोस्तो एज की बात करें तो कम से कम 18 साल जाए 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 24 साल आपकी एज होनी चाहिए और अखर आप SC, ST केटेगरी से भी लोग करतें तो आपको 5 साल का एज मिल एक्सेशन मिलता है और OBC केटेगरी बालो को 3 साल का एज मिलता है अब दोसो बात करते हैं सेलडी की सेलडी की बात करते हैं 14,500 चोर्म 2,495 चोर्म 2,B पहले बनती है अब बात करते हैं एजुकेशन् Month क्यूलीफिकेशन की डीज़काइन तो एजुकेशन्न क्यूलिफिकेशन नाम पे 12th बात किया वाल गया है जैसे कि Education Qualification, ID Proof, Address Proof, Residence Proof और आपका जो Date of Birth Proof होता है ये सारे डोकिमेंट्स लगाने के बाद आपको Send करने है इस Address पर दोस्तों ध्यान समर लेना इस Address पर सेंड करने है अब दोस्तों, Send करने की जो Last Date है ये है 26 फरवरी 2020 26 फरवरी से पहले-पहले आपको ये form apply कर देना है लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों जो Envelope होगा उसके आप mention जरूर कर देना आप किस post के लिए apply कर रहे है जैसे कि apply for the post of class 4 जो भी आपको mention करना है उसमें application form में दिखा हुआ है कि कौन सी post basically निकली हुई है और उसके साथ-साथ आपको सारी चीजे mention कर देनी है 26 फरवरी से पहले-पहले दोस्तों आपको ये सारी चीजे send कर देनी है इसके अलावा दोस्तों आपको कोई और question ने सुजाओ हो तो आपको comment section भी लिख सकते हैं उससे बात कर सकते हैं Thank you so much दोस्तों for watching my videos